राम राम भाई सभी साथियों को। आज हो चुकी है 9 मार्च 2024 और 9 मार्च की जो Current Affairs है वो हम ट्रिक के साथ में करने वाले हैं। तो उससे पहले आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। तो भाई आज हम 9 मार्च की जो है Current Affairs करने वाले हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है भाई, हाल ही में दुनिया की पहली जेट सुरक्षा रेस का आयोजन जो है वो कहाँ पे किया गया है? तो देखिए भाई, अगर हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है वो है दुबई। याद कैसे करोगे? देखिए, हाल ही में दुनिया की पहली जेट सूट रेस, अब इसमें क्या हुआ, एक ऐसी रेस हुई है जिसमें जेट सूट पहनकर करवाई गई है। तो आप ऐसे याद रखिए, दुबई क्या है, एक ऐसा शहर है जो इस टाइम पर क्या है, बहुत ही मतलब एडवांस शहर है। तो यहाँ पर क्या है, रेस करते टाइम भी क्या पहनते, सूट पहनते हैं। ऐसे याद रख लीजिए क्योंकि रेस करते टाइम भी सूट पहनते, इतना एडवांस शहर है ये। तो जेट सूट कौन पहनता है? तो भाई एक एडवांस शहर वाले लोग पहनते हैं रेस करते टाइम पे। तो एडवांस शहर कौन सा इस टाइम पर? दुबई। तो Dubai is the right answer. तो ये है भाई दुबई के बारे में। तो यहाँ पे जो रेस हुई है वो संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में हुई है। ये दुनिया की पहली ऐसी रेस थी जिसमें हिस्सा लेने वाले लोगों ने जेट सूट पहने थे, ठीक है। और इस इसका आयोजन जो है ना वो किसने किया है? ये स्पोर्ट्स काउंसलिंग और द ग्रेविटी कंपनी ने इसका आयोजन किया है। तो ये पॉइंट भी आप याद रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, हाल ही में स्पीड पेट्रोल के लिए बीपीसीएल ने किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो भाई बीपीसीएल ने किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो भाई ये बनाया सोनू सॉरी नीरज चोपड़ा को, नीरज चोपड़ा को। तो याद कैसे करोगे? देखो भाई नीरज चोपड़ा जो है ना, ये क्या है, जब ये भाला फेंकते हैं ना भाई, ये इनका भाला है, जब ये भाला फेंकते हैं तो यहाँ पे जमीन में जब ये गिरता है ना ये भाला, तो क्या निकलता है यहाँ से? पेट्रोल निकलता है। ऐसे याद रख लीजिए, जहां पर नीरज चोपड़ा ने भाला फेंका वहीं पे जमीन से पेट्रोल निकल गया। तो स्पीड पेट्रोल के बीपीसीएल के किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो नीरज चोपड़ा को बनाया है। नीरज चोपड़ा का भाला जहां पे पड़ेगा वहीं पे स्पीड से पेट्रोल निकलेगा। तो ऐसे याद कर लीजिएगा। अब बात करें बीपीसीएल के बारे में, तो बीपीसीएल क्या है? तो भाई एक कंपनी है भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। इसका जो मुख्यालय है वो मुंबई में है। स्थापना जो हुई थी उन्नीस सौ बावन में हुई थी। अगर बात करें बीपीसीएल के चेयरमैन कौन है, तो अरुण कुमार सिंह जो है वो चेयरमैन है। तो ये याद रखिएगा, नीरज चोपड़ा इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने इंदिरा आवास योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो ये है भाई इंदिरा आवास योजना, जिसकी शुरुआत करने की घोषणा की है तेलंगाना ने।
याद कैसे करोगे? तो भाई इंदिरा वर्ड से पकड़ना आप। तो इंदिरा गांधी जो थी ना, उसका जो महल था, जो उसका घर था, उसमें क्या था, हर जगह क्या था, तेल के दिए जल रहे थे भाई, तेल के दिए। मतलब इंदिरा गांधी जो थी ना, दिमाग में रखना कि इंदिरा गांधी जो थी उनके घर के बाहर क्या है, हमेशा तेल के दिए जलाए जाते थे। तो ये बात याद रखना। तो Telangana is the right answer. ठीक है भाई, अगर बात करें इंदिरा माँ आवास योजना की, तो भाई ये योजना क्या काम आती है? तो इस योजना के तहत क्या है, जो गरीब हैं जिनके पास में भूखंड मतलब भूमि नहीं है, उनको लाभ पहुंचाने के लिए आवास योजना के तहत भूखंड और पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे। इस योजना के जो तहत है ना, प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र को पैंतीस सौ घर देने का एक अस्थायी निर्णय लिया गया है। तो ये है कौन सी, इंदिरा माँ आवास योजना। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगले क्वेश्चन में क्या है, हाल ही में किस राज्य की सिल्वर फिलिग्री को जीआई टैग मिला है? तो यहां से इसका जो राइट आंसर वो तो है ओडिशा। अब याद कैसे करोगे? तो देखिए भाई, सिल्वर फिलिग्री, अब सिल्वर से दिमाग में आएगा हमारे चांदी, सिल्वर यही तो होता है सिल्वर। अब सिल्वर क्या है, सिल्वर क्या है भाई, सिल्वर क्या है, उड़ रहा है आसमान में, मतलब इतना रेट महंगा हो रहा है, वो उड़ रहा है आसमान में, रेट जो है वो उड़ रहे हैं। तो ओडिशा में सिल्वरी फिलिग्री जो है वो ओडिशा में है, उसका जीआई टैग मिला है, तो यहां से याद हो जाएगा। लेकिन अब जीआई टैग होता क्या है, ये भी एक सवाल है। तो भाई जीआई टैग जो है ना, वो कोई विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्र से एक उत्पन्न होने वाली कोई स्पेशल चीज़ों को मिलता है, जिनका उत्पादन जो है ना वो किया जाता है, जो कि एक अलग से विशेषता रखती हैं, तो वो होती है क्या, जीआई टैग उनको ही मिलता है। तो ये है भाई जीआई टैग उड़ीसा को मिला है, किसके लिए, सिल्वर फिलिग्री के लिए। ठीक है भाई, तो ये बात याद रखिएगा। अगर बात करें उड़ीसा के कटक के प्रसिद्ध रूपा तारकासी या चांदी के काम को भौगोलिक संकेत मतलब जीआई टैग मिला है। मतलब उड़ीसा में कटक जो जगह है वहां पर क्या है, चांदी की जो काम होता है, चांदी का जो काम होता है जिससे क्या है आभूषण बनते हैं, तो उस काम को जीआई टैग मिला है। ठीक है, अगला देखिए भाई, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, हाल ही में आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप रैंकिंग में कौन नंबर वन पे है? तो इसका तो राइट आंसर आपको पता ही होगा, इंडिया जो है हमारा भारत नंबर वन पे है। अब बात करें तो भाई भारत जो है ना, अभी वेस्ट इंडीज के खिलाफ मैच हुआ था, उसमें क्या है, जीत हासिल कर ली। अब जो है वो नंबर वन पर अपना इंडिया है, सेकंड नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, हाल ही में भारत के पहले स्वदेशी प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर की शुरुआत कहाँ हुई है? तो इसका जो राइट आंसर है वो तो है तमिलनाडु।
याद कैसे करोगे? तो देखिए भाई, स्वदेशी प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर, ये पूरा नाम है ना जो इंपॉर्टेंट है। इसमें अगर आप देखोगे ना तो यह एक बात बताओ, जो ये रिएक्टर होते हैं वो क्या होते हैं? है भाई, रिएक्टर क्या होते हैं? एक विस्फोटक की तरह काम करते हैं ना। तो यहाँ पे क्या है, अगर मान लीजिए विस्फोटक की तरह काम करते हैं तो यहाँ पे हम कहाँ पे स्थापना करेंगे? एक ऐसे राज्य के पास में करेंगे जिसके आसपास में क्या है, पानी ही पानी हो, जिसमें क्या है उसको डाल दें और वो चीज़ें ठंडी पड़ जाए, विस्फोटक जो है वो ठंडा पड़ जाए। तो तमिलनाडु में क्या है भाई, ऐसे थोड़ा याद कर लीजिएगा, याद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन उससे पहले देख लीजिए, जो तमिलनाडु में जो अभी स्वदेशी प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर की शुरुआत की गई है वो की है भाई किसने? नरेंद्र मोदी जी ने। ठीक है, तो तमिलनाडु के किस जगह पे? कलपक्कम। तो ये भी आप याद रखिएगा, कलपक्कम। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, हाल ही में बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? तो भाई ये है महिला स्नाइपर पहली सुमन कुमारी। सुमन कुमारी जो है वो पहली महिला स्नाइपर बनी है बीएसएफ की। तो ये तो याद कैसे करोगे? देखो भाई, अगर महिला स्नाइपर है, ये है महिला स्नाइपर। अब एक बात बताओ, स्नाइपिंग करनी है तो भाई इसका जो मन है ना वो बहुत ही कठोर होना चाहिए, मतलब मन जो है कम, कमजोर नहीं होना चाहिए, क्योंकि कमजोर मन वाले जो लोग हैं वो स्नाइपिंग नहीं कर पाएंगे। तो इसका मन जो है बहुत मजबूत है, बहुत ही बढ़िया है। तो ये सुमन जी हैं जिनको क्या है बीएसएफ में पहली स्नाइपर महिला बनी है ये। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अब इस इनके बारे में और देख लीजिए भाई। देखो जो बीएसएफ में जो अभी सुमन कुमारी जी हैं, जो बीएसएफ में पहली महिला स्नाइपर बनी है, ये सब इंस्पेक्टर रैंक की हैं, अधिकारी हैं। ठीक है, अगर बात करें बीएसएफ की तो बीएसएफ का जो गठन हुआ था वो हुआ था 1 दिसंबर 1965 को। ठीक है, ये जो बीएसएफ जो है ये गृह मंत्रालय के अधीन आता है, इस बात को भी आप रखिएगा कि पैरामिलिट्री फोर्स जो जितनी भी हैं ये सारी की सारी जो है वो गृह मंत्रालय के अधीन ही आती है, इस बात को याद रखिएगा। पैरामिलिट्री फोर्स में क्या क्या आती हैं, जैसे एसएसबी हो गया, बीएसएफ हो गया, ठीक है, सीआरपीएफ हो गया, इसके अलावा अपने सीआईएसएफ हो गया, ये सारी की सारी क्या है, पैरामिलिट्री फोर्स हैं, तो जो कि कहाँ आती हैं, गृह मंत्रालय के अंदर आती हैं। ठीक है, अगर बात करें तो भाई ये 1 दिसंबर 1965 को इसका गठन हुआ था और जो अभी 1 दिसंबर 2023 गया था उसको उनसठवां सीमा सुरक्षा बल दिवस के रूप में मनाया गया। तो ये भी एक पॉइंट याद रखिएगा। तो भाई आज की जो Current Affairs है वो हो चुकी है हमारी ख़त्म। इसके अलावा अब जो भी साथी देख रहे हैं वो Telegram Group को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे आपको सारी PDF वगैरह मिल जाती हैं। ठीक है, जितनी भी क्विज हैं वो क्विज भी मैं डाल देता हूँ वहाँ पे। तो यहाँ पे क्या है आपको सब कुछ मिल जाएगा। ये ज्वाइन करने के लिए आप सिर्फ वन टाइम आपको चार्ज लगेगा नाइन्टी नाइन रुपीज़, और नाइन्टी नाइन रुपीज़ आप इस नंबर पर फ़ोनपे वगैरह पेटीएम वगैरह कर करके मुझे स्क्रीनशॉट भेज देना, मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूंगा। इसी नंबर पे आप स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा, ठीक है। जिनके पास में चार्जर देने के लिए पैसे नहीं है, नाइन्टी नाइन रुपीज़ नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है, उनके लिए फ्री भी कर देंगे। लेकिन भाई अगर आप कैपेबल हो तो आप पेमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि इस पेमेंट की वजह से आपकी ये जो PDF वगैरह है ना टाइम पे बन पाएंगी और आगे भी आपको ये टाइम पर मिल पाएंगी, ठीक है भाई। तो यहाँ के आज की हमने Current Affairs कर ली है। बाकी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर देना, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you so much, have a nice day and good luck.